नमस्कार अभ्यर्थियों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं natak aur ekanki. साहित्य गद्य की एक ऐसी विधा जिससे आप सभी परिचित होंगे। आपके सिलेबस में केवल नाटक पढ़ना है, मोहन राकेश का आषाढ़ का एक दिन, भारत दुर्दशा। लेकिन आपके ही सिलेबस में एक लेखक हैं जिन्होंने नाटक के साथ एकांकी को भी लिखा है। आप सभी से मेरा सवाल है और आप इसका उत्तर कमेंट्स बॉक्स में मुझे दे सकते हैं कि आपके सिलेबस में ऐसे कौन से लेखक हैं जिनको आपको पढ़ना है और एकांकी के वो मूर्धन्य हस्ताक्षर हैं। तो आपको बताना है, उनके एक दो रचनाओं को भी आपको बताना है कि आखिर वो रचनाकार कौन है। एक बार सिलेबस जाकर देखना, सिलेबस में ये चीज़ दिया हुआ है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि natak aur ekanki में मूलभूत चीज़ें क्या अंतर है। आप बचपन में शायद कुछ एकांकी आपने पढ़ा होगा अपने सिलेबस में, तो हम अक्सर सोचते थे कि ये नाटक एकांकी तो एक ही है, लेकिन जब हम धीरे-धीरे बड़े होने लगे, हम साहित्यिक विधाओं से परिचित होने लगे, तो हमें यह बात समझ में आने लगा कि कुछ मूलभूत अंतर होते हैं। प्रथम दृष्टि आपको ऐसा लगेगा कि natak aur ekanki में कुछ अंतर नहीं है, एक ही टाइप के हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, दोनों में कई तरह के अंतर हैं। यदि विषय वस्तु के आधार पर देखोगे तो वहां भी कथा वस्तु है, पात्र चरित्र चित्रण है, संवाद है, देश काल वातावरण है, भाषा शैली है, उद्देश्य है और अभिनय है, ये सारी चीजें वहां भी मौजूद हैं। लेकिन आप देखोगे natak aur ekanki में कुछ मूलभूत अंतर, इसको कुछ बिंदुओं समझते हैं, फिर हम डिस्कशन करते हैं। नाटक तो आप परिचित हैं, एकांकी क्या होता है? वन ऐक्ट प्ले, अंग्रेजी में एक शब्द है वन ऐक्ट प्ले, यानी कि एक ही दृश्य में, एक ही अंक में क्या सब कुछ समाप्त हो जा रहा है, समझे तो वन ऐक्ट प्ले। अब यहां पर समझिए कि नाटक की जो पृष्ठभूमि है वो कथानक बड़ा ही विस्तृत होता है। आप देखोगे मोहन राकेश की रचना आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस आपने पढ़ा होगा, और भी कई नाटक आपने पढ़ा होगा। तो आप वहां देखो, वहां की पृष्ठभूमि क्या है, बड़ा विस्तृत है। लेकिन एकांकी में पृष्ठभूमि अथवा कथानक के विस्तार का अवसर ही नहीं रहता। जैसे बताया ना अंग्रेजी में वन ऐक्ट प्ले, तो ये वन ऐक्ट प्ले यानी कि बहुत जल्दी, जैसे आजकल क्या हो चुका है, आप देखते हो वेब सीरीज देखते हो, ठीक है, तो वहां पर क्या होता है, कुछ वेब सीरीज बड़े सीजन में चलते हैं, दो तीन सीजन चल रहा है, कुछ जो है तुरंत लघु कथा की तरह, ठीक है, वो एक अलग विधा है, तो कुछ ऐसा ही यहाँ पर चल रहा है। यानी यहाँ पर नाटक की पृष्ठभूमि का बड़ा विस्तार होगा, कथानक भी बड़ा हो सकता है, लेकिन एकांकी में ऐसा नहीं होता है।
दूसरी तरफ आप देखोगे कि नाटक में जीवन के जो पहलू होते हैं उसका बड़ा विस्तार होता है। आप कोई भी नाटक उठा लो, उसमें आपको चीजें बड़ी विस्तार से दिखाई देगी, लेकिन एकांकी में ऐसा नहीं है। वो जीवन का केवल एक ही पक्ष उसमें दिखाई देता है। यानी आप यूं कह सकते हो कि आपने काव्य विधा में देखा होगा प्रबंध काव्य और खंड काव्य, कुछ ऐसा ही यहां पर आपको प्रतीत होगा नाटक और एकांकी में। जो तीसरा महत्वपूर्ण अंतर है कि नाटक में पात्रों की संख्या अधिक हो सकती है। आप स्कंदगुप्त नाटक पढ़ना है आपको सिलेबस में जयशंकर प्रसाद जी की, वहां पर पात्रों की संख्या क्या है, बहुत है, कम भी हो सकता है, लेकिन संभावना होती है कि पात्रों की संख्या ज्यादा है। एकांकी में क्या होगा, कम से कम पात्र, क्योंकि बहुत कम समय में बहुत कुछ ही दृश्य होते हैं, तो जल्दी से एक कथानक खत्म होगा तो पात्र भी कम होंगे। नाटक में मुख्य घटना के साथ क्या होता है, अवान्तर प्रसंग भी हो सकते हैं। जाहिर सी बात है, अब स्कंदगुप्त नाटक आपने पढ़ा है, उसमें कई ऐसे प्रसंग है, फ्लैशबैक चल रहा है, भविष्य को लेकर संचेतनाएं हैं, अतीत को लेकर बहुत सारी चीजें आ रही हैं। तो यानी कि कह सकते हो कि एक मुख्य घटना होगी, उसके साथ कई प्रकार के अन्य घटनाएं भी जुड़ सकती है, प्रसंग हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। लेकिन एकांकी में ऐसे प्रसंगों से अक्सर बचा जाता है, ऐसा नहीं है। आप ये चीज देख सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण बिंदु है कि नाटक में किसी विचार को विस्तार से प्रस्तुत किया जाता है। यदि जयशंकर प्रसाद ने या मोहन राकेश ने अपने नाटकों में जिन विचारों को प्रस्तुत किया था, उसे उन्होंने बड़े ही विस्तार के साथ उसे क्या किया, एक अमली जामा पहुंचाया और उसे हमारे सामने प्रस्तुत किया। लेकिन एकांकी में विचार क्या है, वो संकेतों के द्वारा रखे जाते हैं, क्योंकि वहां पर इतने विस्तार की गुंजाइश नहीं होती है। नाटक में क्या है, मोहन राकेश के नाटकों में देखो दो से तीन अंक हैं, और स्कंदगुप्त में क्या है, कई अंक हैं और कई दृश्य हैं। ठीक है, तो वहां पर चीजों को लेकर विस्तार हो सकता है, लेकिन एकांकी में यह संभव नहीं है। नाटक में स्थान और काल की सीमा का भी विस्तार हो सकता है। यह बात हम आपको, यानी कि जब आप स्कंदगुप्त पढ़ते हो तो कालिदास, मातृगुप्त, स्कंदगुप्त, तो जो ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, जो भौगोलिक विन्यास है, वो बढ़ता चला जा रहा है, कभी कश्मीर, कभी मालवा। लेकिन एकांकी में क्या है, स्थान, समय और घटना के विस्तार के लिए अवसर ही नहीं रहता, क्योंकि ये क्या है, एकांकी के संक्षिप्तीकरण के लिए ये आवश्यक हो जाता है कि इनका विस्तार ना हो। तो ये कुछ प्रमुख बिंदु हैं जिसके आधार पर आप समझ सकते हो कि नाटक और एकांकी में क्या अंतर है। तो आप जब बचपन में या अभी पढ़ रहे होगे एकांकी, तो आप देखोगे कि उसमें ये चीजें मौजूद है।
कुछ और बिंदुओं से समझते हैं हम चीजों को। आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताना कि आपके सिलेबस में कौन ऐसे रचनाकार हैं जो एकांकी के क्षेत्र के मूर्धन्य हैं, उनका नाम बताना और उनकी रचनाओं का जिक्र करना। उस पर UPSC ने सवाल भी पूछा हुआ है, तो आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है। मुझे इंतजार रहेगा कि आप मुझे उसका उत्तर भेज रहे हैं। अब देखिए, नाटक और एकांकी, चूंकि रंगमंचीय दृष्टिकोण से देखें तो दोनों का क्या हो रहा है, मंचन हो रहा है। नाटक में दृश्य कई हैं, अंक कई हैं, तो उसका विस्तार है, तो समयावधि ज्यादा होगा, कई प्रकार की उसमें समस्याएं आएंगी। दोनों का उद्देश्य एक है, मनोरंजन करना, ठीक है, और उनमें कई समानताएं हैं, लेकिन ऐसा होते हुए भी उनके मायने अलग-अलग हैं। यानी कि हमने पहले ही देखा कि जो समानताएं होती हैं वो मायने अलग, अर्थात एकांकी के जैसा इसमें क्या है, पूरी कथा वस्तु को एक ही अंक में समेटना होता है। यानी कि एक ही अंक में क्या कर रहे हैं हम, संपूर्ण विशेषताओं को, पूरी कथा वस्तु क्या करते हैं, समेट लेते हैं। लेकिन नाटक में ऐसा नहीं है, और यही क्या करता है कि नाटक से एकांकी को विशिष्ट बनाता है, उसे उससे अलग करता है। तो एक बहुत बड़ी विशेषता हो गई। डॉक्टर रामचंद्र महेंद्र कहते हैं कि एकांकी न तो बड़े नाटक का संक्षिप्त रूप है, न कहानी, संभाषण, अतः नाटक प्रबंध काव्य या महाकाव्य के समान विस्तृत है, तो एकांकी मुक्तक के समान है। जैसा कि हमने पहले भी किया था, प्रबंध काव्य, खंड काव्य, मुक्तक, है ना। तो ये एक बहुत बड़ी विशेषता है, ये आपको उदाहरण याद रख लेना है, क्योंकि आपको जब प्रश्न आएगा वहां पर आपको इस रूप में चीजों को स्पष्ट करना है, नाटक और एकांकी को। एकांकी की कई विशेषता उसमें क्या है, साहित्य में नाटक से अलग स्थान दिलाती है। एकांकी प्राय एक ही घटना या जीवन की एक ही संवेदनाओं पर आधारित होती है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। यहाँ पर क्या है, एक ही दृश्य एक ही अंक में सब कुछ समाप्त करना है, तो जीवन की संपूर्ण संवेदनाएं नहीं आ पाती हैं। जिस तरह स्कंदगुप्त में क्या है, तमाम प्रकार की जो जीवन की विडंबनाएं हैं, जो जीवन की संभावनाएं हैं, जो संवेदनाएं हैं, वो दिखाई देता है, लेकिन एकांकी में ये संभव नहीं है। तो इससे चरित्र क्या होता है, पूर्ण रूप से विकसित होते हैं और इसमें कथा का विकास अत्यधिक तीव्र होता है। एकांकी में भाव, प्रभाव, तीव्रता, गत्यात्मकता, संकलन तरह की योजना अनिवार्य है। सबसे खास एकांकी में केवल एक ही अंक होता है। तो इस तरह क्या हो रहा है, हमारा एकांकी समाप्त हो रहा है। तो संक्षिप्त में मैं आप लोग को समझाने की कोशिश किया कि नाटक और एकांकी में क्या मूलभूत अंतर होता है। मैं पुनः आपसे सवाल करता हूं कि आपके सिलेबस में कौन से लेखक हैं जिनकी रचनाएं तो नहीं पढ़नी, लेकिन उन्होंने एकांकी में कई सारी रचनाएं लिखी हैं और वो आपके सिलेबस का हिस्सा है। तो आप मुझे इसका उत्तर जरूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में मैं एक नए तथ्य के साथ आपके सामने आऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।